नमस्कार, good afternoon dear students and learners. आप सभी देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 9 और मैं हूं आपके साथ कुसुम प्रसाद। तो डियर स्टूडेंट्स, ये, अ, सेशन है क्लास 9 के स्टूडेंट्स के लिए साइंस का, और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं इसमें Matter in our surroundings, और इस पर डिटेल में बताने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित है हमारी आज की एक्सपर्ट मैम है Poonam Katyal ma'am. Welcome ma'am, नमस्कार।
Thank you, thank you ma'am.
Ma'am है retired teacher, TGT natural science directorate of education Delhi से। तो मैम आपको बताएंगे इस, अ, चैप्टर में क्या कुछ है, क्या Matter होते हैं और कितने तरह के Matter होते हैं। आप बने रहिए, देखते रहिए इस चैनल को। और उससे पहले कि हम शुरू करें, हम बता देते हैं हमारे विभिन्न माध्यम कौन-कौन से, किस तरह से आप इसमें, अ, अपनी प्रतिक्रिया, अपने feedback, अपने सुझाव हम तक पहुंचा सकते हैं। तो इसके लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर पे 8800440559 और ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। और इस सत्र को शुरू करने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट जी ट्वेंटी से रिलेटेड हम आपसे शेयर करना चाहते हैं। We are proud that India assumed the G twenty presidency and will convene the G twenty Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India G20 presidency would be a watershed moment in our history as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all. And in doing so, manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. तो आइए अब हम आगाज़ करते हैं इस सत्र का और रुख करते हैं मैम की तरफ। तो मैम, अ, हम पढ़ने वाले हैं Matter in our surroundings. तो सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे, हमारे स्टूडेंट्स भी जानना चाहेंगे कि Matter क्या होता है, किसे कहते हैं।
जी जी बिल्कुल। Thank you ma'am. Welcome students. आज हम लोग अपना साइंस का first chapter Matter in our surroundings इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले अगर हम इसकी बात करें तो हम अपने अगर surroundings में देखते हैं तो हमें बहुत सी चीज़ें दिखाई देती हैं, जैसे कि हमें पत्थर दिखाई देता है, ईंट दिखाई देती है, एनिमल्स दिखाई देते हैं, क्लाउड्स दिखाई देते हैं, खाने पीने की चीज़ें दिखाई देती हैं, वाटर दिखाई देता है, एयर दिखाई दे दिखाई तो नहीं देती बट हम एयर को फील करते हैं। तो हम देखते हैं कि हमारी surroundings में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसे कि कहा जाता है कि ये Matter हैं, लेकिन हमारा पॉइंट ये होता है कि हम इसको Matter कहते क्यों हैं, और इसी बात को हम पढ़ेंगे भी आज के इस सेशन में।
हम्म, जी।
तो हम चलते हैं अपने इस क्लास में आगे। आ, जो, जो हमारे इंडियन फिलोसफर्स थे, पुराने ऋषि मुनि थे, वो भी यही कहते थे कि जो Matter है वो पाँच बेसिक तत्वों से मिलकर बना है, फाइव बेसिक एलिमेंट्स जो पंच तत्व के नाम से जाने जाते थे, जिसे हम कहते थे air, earth, fire, sky and water, यानी कि वायु, पृथ्वी, अग्नि, आकाश और जल। इन पाँच तत्वों से ये माना जाता था कि कोई भी चीज़ जो है वो बनी हुई है। इसके बाद कुछ और फिलोसोफर्स आए और एंशिएंट फिलोसोफर्स थे जिन्होंने कि ये कहा, वो इस बात पर आए कि नहीं, कुछ और भी कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और क्लासिफिकेशन के कोई और भी तरीके हो सकते हैं जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि ये पर्टिकुलर चीज़ Matter है। लेकिन जो मॉडर्न साइंटिस्ट थे ना, उन्होंने Matter को एक्सप्लेन किया on the basis of its physical and chemical properties. अब आप सोच रहे होंगे कि भाई फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ ये कहाँ से नया टर्म आ गया। एक्चुअली भौतिक रूप से, यानी कि जब हम किसी को बाहर से देखते हैं या हम उसकी कुछ ऐसी गतिविधियाँ देख लेते हैं जिसके जिसके आधार पर हम कह पाते हैं कि ये पर्टिकुलर चीज़ ये है, इसका साइंटिफिक प्रूफ भी ये बना, मतलब फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के आधार पर। और जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ के आधार पर है उसको लैब में जांचा जाता है और फिर हम उसके बाद बता पाते हैं कि ये Matter है। और आज के इस चैप्टर में हम फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को ही फोकस करेंगे, हम केमिकल प्रॉपर्टीज़ को फोकस नहीं करेंगे मैम। तो इसके आधार पर ये बात आई, जब साइंटिस्ट ने इसको पढ़ लिया और इसके बारे में जितनी भी जानकारी लेनी थी ली, तो तब उन्होंने कहा कि Matter is anything in our surrounding that occupy space and has mass. अब इसको अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो ये क्या है कि भाई कोई भी चीज़ जो जगह घेरती है और जिसमें मास है, द्रव्यमान है, उसे हम Matter कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं इस कुर्सी के ऊपर बैठी हुई हूँ तो मैंने ये जगह घेर ली है, तो that means कि मैं मतलब मेरा मैंने स्पेस ऑक्यूपाई किया और मेरा अपना मास भी है। हालाँकि हम इसको जब मास को ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो mg बन जाता है, that is the weight. लेकिन यहाँ पर हम जब बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर मास की बात कर रहे हैं, हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की बात नहीं कर रहे। इसलिए हमारी जो Matter की यानी पदार्थ की परिभाषा बनेगी कि कोई भी वस्तु जो स्थान घेरती है और जिसके पास अपना द्रव्यमान है वो Matter कहलाता है।
तो इसी से हमारी ये डेफिनेशन आ गई। अब फिजिकल नेचर ऑफ Matter की बात, जो कि मैंने बिल्कुल बिगनिंग में कहा था कि फिजिकल नेचर होता है हर एक पदार्थ का, तो हमको ये बात जाननी होगी। तो इसके लिए क्या किया गया कि एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया गया। ये एक्सपेरिमेंट जो आपके सामने बच्चों दिख रहा है, ये एक एक्टिविटी है एक्चुअली। ये सिर्फ इसलिए किया गया, बहुत सिंपल सी बात है, अगर हम अपने सराउंडिंग में बहुत सी चीज़ें देखते हैं तो आपने भी देखा होगा कि जब आपने गर्म दूध लिया या चाय बनाई या नींबू पानी बनाया, तो आपने अगर उसमें नमक या चीनी डाली तो वो पूरी की पूरी क्या हुई, घुल गई।
हम्म।
अब अगर वो घुल गई तो आपको हैरानी हो रही होगी कि भाई डाला तो मैंने चीनी नमक सब कुछ था, लेकिन मुझे दिखाई नहीं दे रहा, तो कहीं तो चला गया।
हम्म। हम्म।
इन्हीं सब बातों को लेके हमारी ये एक्टिविटी है। तो इस एक्टिविटी में बच्चों क्या किया गया, पहले आप एक बीकर लेंगे, 100 एम एल का लिया गया है, जिसको कि आधा हमने भर दिया या आपने जितना भी भरा, हमारे इस एक्टिविटी में आपको दिख रहा होगा कि 50 एम एल तक हमने इसको फिल कर दिया है। आपको ने जितना भी उसके अंदर पानी लिया वहाँ पर आप मार्क कर दीजिए, एक निशान बना दीजिए कि आपने पानी यहाँ तक लिया। अब उसमें आप क्या करेंगे कि उसमें एक चम्मच नमक डाल दीजिए, भर के नमक डालिएगा चम्मच को, मतलब थोड़ा सा पिंच नहीं डालना आपको, चम्मच पूरा फुल होना चाहिए। और वो डाल के आपने उसको मिक्स किया। अब जब आपने मिक्स कर दिया तो मिक्स करने के बाद आप देखिए कि क्या आपको नमक दिखाई दे रहा है। और दूसरी चीज़ आप ये भी देखिए कि क्या आपको उस पानी का जो लेवल जहाँ तक आपने मार्क किया था उससे ऊपर या कुछ नीचे, मतलब जो भी कोई चेंज नज़र आया है उस पानी वाटर लेवल के ऊपर जो आपने बीकर में लिया।
हम्म। हम्म।
तो इन्हीं बातों को जब देखा गया तो ये प्रश्न जाहिर से हैं कि हमारे मन में आ गए। सबसे पहले कि तो नमक का क्या हुआ, दूसरा आपके मन में ये भी प्रश्न आया कि भाई क्या वो गायब हो गया, कोई जादू हो गया।
हम्म। हम्म।
और तीसरी बात जो आपके मन में आ सकती है वो ये है कि पानी का लेवल में कोई परिवर्तन आया या नहीं।
हम्म।
तो ये हमारे साइंटिफिक एक्टिविटी हुई और इसको आप जब ये एक्सपेरिमेंट आपने किया तो आप खुद भी बिना आ, किसी कंक्लूजन के या बिना कुछ ज़्यादा देखे पहले आप इसको अपनी आ, खुद की एजम्पशन लगाइए कि आप क्या आंसर दे सकते हैं और आप उसको एक जगह पे नोट कर लीजिए। और फिर नोट करने के बाद आपने जब नमक को अच्छे से घोल लिया, अब आप दोबारा से देखिए ध्यान से कि भाई पानी का लेवल बढ़ा था या नहीं बढ़ा था, या नमक नीचे तो नहीं सेटल हो गया। फिर उस ऑब्जर्वेशन को भी आप लिखिए और उसको टैली करिए। तो ये साइंटिफिक मेथड होता है जिससे हम ये जान जाते हैं कि हमने जो एक्सपेरिमेंट किया उसका क्या रिजल्ट है और उससे हम क्या कंक्लूड करते हैं, निष्कर्ष क्या निकालते हैं। तो इसके आधार पर क्या देखा गया कि जो पार्टिकल्स हैं, जितने भी पार्टिकल्स हमको दिखाई दिए उसके अंदर, वो सब मतलब Matter जो है वो that is made up of particles. अब आप कहेंगे कि मैंने तो नमक डाल दिया था मगर मुझे तो नमक का कोई पार्टिकल दिखाई नहीं दिया, तो पार्टिकल कहाँ से आ गए?
हम्म।
कोई बात नहीं, इस बात को भी जांच लेते हैं कि भाई ये पार्टिकल्स कैसे दिखते हैं।
हम्म।
तो इसके लिए अब हम एक और एक्टिविटी करते हैं और वहाँ से हमें ये आइडिया लग जाता है कि जो Matter है वो पार्टिकल्स का तो बना है, ये तो क्लियर हो गया था, क्योंकि वाटर लेवल जो था जब हमने पीछे की एक्सपेरिमेंट में देखा तो वाटर लेवल हमारा इंक्रीज नहीं हुआ था। आप भी इस बात को नोटिस कर लीजिएगा कि वाटर लेवल चेंज नहीं होगा। अगर चेंज नहीं होगा तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं उसी जो पानी का के जो पार्टिकल्स थे उनके बीच में कहीं नमक या चीनी छुप के बैठ गई, तभी तो नहीं बढ़ा।
हम्म।
अगर वो वहाँ पर नहीं जगह होती तो क्या होता कि पानी का लेवल बढ़ जाता।
हम्म।
तो ये बच्चों आपको खुद ही एक्टिविटी करनी पड़ेगी और उसको करने से आपको ये वाला कॉन्सेप्ट खुद ही क्लियर हो जाएगा कि हमारे ये प्रश्न कैसे उत्पन्न हुए थे।
जी।
ठीक है, फिर इसके बाद हमने जब ये जाना कि भाई Matter जो है वो पार्टिकल्स के बने हैं, अब हमारा ये भी प्रश्न आता है कि आखिर वो कितने छोटे हैं, भाई बड़े हैं, छोटे हैं या बहुत छोटे हैं या इतने छोटे हैं कि हमें बिल्कुल दिखाई ही नहीं देते हैं कि भाई वो उनके पार्टिकल का साइज़।
हम्म।
तो इसके लिए भी एक एक्टिविटी परफॉर्म की गई है। यहाँ पर आप देखिए कि एक बीकर लिया गया है और उस बीकर में कुछ क्रिस्टल्स, कुछ का मतलब है दो तीन क्रिस्टल्स बस, पोटेशियम परमैंगनेट के, जो कि पर्पल कलर का होता है। इसीलिए मैंने आज स्लाइड की जो ऊपर का बॉर्डर है ना वो भी मैंने पर्पल कलर का इसीलिए लिया है, तो ताकि थोड़ा सा एक आइडिया लग जाए।
हम्म। जी।
पर्पलिश मेजेंटा कलर होता है और वो जो मेजें जो कलर है वो इसके अंदर आप देखेंगे कि खूब गाढ़ा कलर दिख रहा है, आप शायद देख भी पा रहे होंगे। अब आपने क्या किया कि जो फर्स्ट बीकर था उस फर्स्ट बीकर से, मैं यहाँ पे एरो से देखिए बता रही हूँ, इस फर्स्ट बीकर से 10 एम एल आप निकाल लेंगे और तीसरे बीकर में जिसमें 90 एम एल आपने पानी लिया था, और 10 एम एल कहाँ से लेंगे, सेकेंड वाले बीकर से, तो इसके पास भी क्या हो जाएगा, उसमें मिक्स कर देंगे, तो अब इसके पास भी 100 एम एल हो गया।
हम्म।
अब जब ये 100 एम एल हो गया तो इसका कलर भी कुछ और, इसको मिक्स कर दिया।
हम्म।
फिर अब आप क्या करेंगे, इस थर्ड वाले बीकर से 10 एम एल निकालेंगे और फोर्थ वाले बीकर में जिसमें आपने 90 एम एल पानी लिया है उसमें मिक्स कर देंगे, तो इस बीकर का भी जो पूरा वॉल्यूम है वो कितना हो जाएगा, 100 एम एल हो जाएगा। अब क्या करेंगे आप, इस फोर्थ वाले बीकर से भी 10 एम एल आप निकालेंगे और फिफ्थ वाले बीकर में डाल देंगे जिसमें भी आपने 90 एम एल ही पानी लिया था। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई मैंने 90 एम एल लिया और यहाँ पे 100 लिख दिया, एक्चुअली ये 90 एम एल वाटर हमने लिया था इन थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ बीकर में, राइट।
हम्म।
और जब हमने 10 एम एल सेकेंड बीकर से डाला तो हमारे थर्ड बीकर में भी कितना हो गया, 100 एम एल हो गया।
हंड्रेड।
और थर्ड बीकर से जब 10 एम एल निकाला, इस 90 में डाला तो यहाँ पे भी 100 हो गया।
हम्म।
ये इसलिए किया गया क्योंकि हमको सभी के सभी बीकर्स में जिनमें हम कलर चेंज देख रहे हैं उसमें वाटर का जो वॉल्यूम है वो सेम हो।
हम्म।
अगर मैं ज़्यादा इनमें सब में पहले से ही 100 ले लेती तो और 10 एम एल अगर यहाँ से लेके डालती तो, तो ये 110 हो जाता, तो हमारा वेरिएशन आ जाता।
हम्म। हम्म।
हम नहीं कह सकते कि किसका कितना कॉन्सेंट्रेशन है।
हम्म। मैम लेकिन एक प्रश्न आता है कि जैसे आपने सेकंड जो थर्ड वाला है हंड्रेड वाला, इससे आप हमने निकाला तो वो नाइनटीन ही रह गया।
हम्म। नहीं, उससे कोई बात नहीं ना, रहने दीजिए।
अच्छा। हम्म हम्म।
हमने कलर तो नोटिस कर ही लिया ना, क्योंकि जो कलर था वो तो 100 एम एल का आया ना।
जी जी। हम्म।
हमने खाली वॉल्यूम कम किया, अब हमने उसके अंदर कुछ मिक्स नहीं किया।
ओके।
अब जब हमने यहाँ से फिर 10 एम एल निकाल लिया और निकाल के फोर्थ बीकर में डाला तो आप फोर्थ बीकर का कलर देखिए और हल्का हो गया, और इस वाले थर्ड वाले बीकर का कलर वही का वही रहेगा क्योंकि हमने उसमें कुछ डाला नहीं, मतलब पानी नहीं डाला, डाइल्यूट नहीं किया, हमने तो सिर्फ उसकी थोड़ी सी क्वांटिटी कम कर दी है।
हम्म। और हल्का हो गया। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
यही एक रीज़न है बताने के लिए कि क्यों हमने 100 एम एल लिखा है, जो सबसे आइडियल कंडीशन होती है कि हम जब किसी चीज़ को, किसी को टेस्ट करते हैं तो हमारी जो कंडीशंस हैं वो सबकी समान होनी चाहिए।
जी। हम्म। हम्म।
अगर हम ये कह दें कि एक क्लास थर्ड का बच्चा है और एक फिफ्थ का बच्चा है और एक नाइन्थ क्लास का बच्चा और सेम टेस्ट पेपर दे दें तो, और फिर हम कहें कि जी जो क्लास थर्ड का बच्चा है वो तो अच्छा नहीं कर पाया और क्लास नाइन्थ वाले ने अच्छा कर लिया, तो ये वाजिब नहीं है ना, क्योंकि कंडीशन सेम नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
तो कंडीशन सेम रखनी पड़ेगी इसलिए। तो हमने क्या नोटिस किया कि जो पार्टिकल्स थे, देखिए लास्ट तक में आते आते कितना डाइल्यूट हो गया, इतना कम होता गया, हल्का हो गया।
जी। बिल्कुल बिल्कुल हल्का हो गया। हम्म।
तो इसका मतलब ये है कि जो पोटेशियम परमैंगनेट था, जो बहुत डार्क था फर्स्ट सेकंड बीकर में आप देखिए जब उसमें डाला तो वो इतना, जो उसके पार्टिकल्स थे वो इतने छोटे छोटे पार्टिकल्स, मतलब इतने छोटे छोटे से थे कि वो देखिए डिस्पर्स होते गए, मतलब अपने आप को वो डिवाइड करते चले गए और अंत में हमको बिल्कुल हल्का सा रंग दिखाई दिया।
हम्म। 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 हल्का। हम्म।
तो यहाँ पर हमने जो कंक्लूजन निकाला वो हमारा कंक्लूजन ये आया कि जो पोटेशियम परमैंगनेट है वो मिलियंस ऑफ टाइनी पार्टिकल्स का बना।
हम्म।
मिलियंस मतलब आप अनगिनत भी लिख सकते हैं, बाकी तो मिलियंस का मतलब है कई लाख, करोड़ों में।
हम्म।
और फिर उसको वो क्या करता है, अपने आप वो हर डाइल्यूशन पर जब जब उसको आप डाइल्यूट करते जाते हैं वो डिवाइड होता जाता है। तो इस तरह से हमारा जो अगला पार्ट मतलब कंक्लूजन निकल के आया वो ये था कि matter is made up of tiny particles.
Particles. हम्म, बिल्कुल।
ठीक है, पहले तो हमने बताया था कि matter is made up of particles, फिर अब हमने बता दिया टाइनी पार्टिकल्स।
particles. हम्म।
तो क्लियर हो गया यहाँ पे, ठीक है।
बिल्कुल मैम।
अब इसके बाद आता है कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि जो मैटर के पार्टिकल्स हैं, मैट पदार्थ के कण हैं, उनके क्या लक्षण हैं, हम उनको किस आधार पर जान सकते हैं।
हम्म।
तो सबसे पहला उसका जो ये लक्षण है वो ये है कि जो पार्टिकल्स ऑफ मैटर हैं they have space between them.
हम्म।
अब ये देखिए, आप यहाँ पे देख रहे हैं इसको पार्टिकल्स एकदम कॉम्पैक्ट हैं, ये सारे गोले गोले आप देखिए कितने पास पास हैं, लेकिन लेकिन फिर भी देखिए वो जब चल रहे हैं तो थोड़े थोड़े से ना अपनी जगह पे ऐसे ऐसे करके मूव कर रहे हैं।
हम्म। लेकिन हम्म। हम्म।
अगर मान लीजिए मैं आपको एक इसका बहुत अच्छा सा उदाहरण दूं कि अगर आप एक कमरे में सौ बच्चे डाल दीजिए तो सौ बच्चों को कहिए आप खूब अच्छे से डांस करें, तो वो क्या फैल फैल के डांस कर पाएंगे?
हम्म। हम्म। नहीं, नहीं।
नहीं, अपनी ही जगह पे ऐसे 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 वाइब्रेट करते रहेंगे।
हम्म। हम्म।
तो जब वो अपनी जगह पे वाइब्रेट करते, तो जितनी थोड़ी सी जगह थी ना, सिर्फ उतनी जगह पे ही वो अपना स्पेस ले पाए।
हम्म।
सेम बात ऐसे भी है इस पार्टिकल की। एक्चुअली ये जो स्ट्रक्चर है ये हम आगे जाके बच्चों को बताएंगे भी कि ये सॉलिड का है और इनके बीच में स्पेस बहुत कम होता है।
जी। हम्म।
और ये, ये यहाँ पर बना है एक स्विमर है और ये देखिए ये पानी है। अब पानी के अंदर भी ना जो उसके पार्टिकल्स हैं उनमें स्पेस होता है।
हम्म।
यही एक कारण है कि जब कोई स्विमर पानी में तैरता है तो अपने हाथ से पानी को बाहर करता है।
हम्म।
अगर मैं, अब आप कहेंगे भी पानी को तो मैंने कर दिया, लेकिन अगर मैं आपको कहूँ कि आप दीवार के अंदर मुक्का मारिए और आपका जो हाथ है ना वो दीवार के पार चले जाना चाहिए, तो क्या ऐसा हो पाएगा?
हम्म।
नहीं हो पाएगा, क्योंकि उसके पार्टिकल्स बहुत पास पास हैं।
हम्म, बिल्कुल नहीं। हम्म। हम्म।
लेकिन जो पानी है, जल, वाटर, उसके जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़े थोड़े से दूर पर हैं, इसीलिए हम उसको बाहर निकाल, मतलब हल्का हल्का सा हटा पाते हैं।
हम्म। जी।
और अगर आप गैस की बात करें, हवा करिए, अब आप, मैं अपने हाथ को कहूँ तो देखिए मेरे चारों ओर हवा है और जिधर मर्जी मुझे कह दीजिए मैं अपना हाथ भेज देती हूँ।
हम्म। हम्म।
तो इससे क्या पता लगा कि जो गैसेस हैं उनके बीच में जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में बहुत स्पेस है। तो बच्चों इस बात को तो हम आगे जाके डिस्कस करेंगे क्योंकि अभी हम जनरल बात कर रहे थे, लेकिन मैंने उदाहरण से थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन और दे दिया आपको कि जिससे आप ये समझ पाएँ कि particles of matter have spaces between them, right.
बहुत स्पेस। हम्म। Space. Hmm.
तो आगे चलें, ओके।
Right. Yes ma'am.
अब जो पार्टिकल्स का जो अगला नेचर है वो क्या है, आप बताइए, आपको ये क्या दिखाई दे रहा है?
मैम ये स्मोक या धुआँ उसके बारे में बता रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, अगरबत्ती जल रही है और उसका धुआं खूब फैल रहा है, है ना, यही तो दिखाई दे रहा है, बच्चों को भी यही दिख रहा है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा एक ये ग्लास है, इस ग्लास में पानी है और क्या किया,
जी। हम्म। और कलर डाल रखा है।
कुछ कलर डाल दिया, बिल्कुल, फिर
हम्म। फिर उसमें एक हमें शेप सी नज़र आ रहा दिखाई दे रही है, एक आकृति सी उभर के आ रही है मैम।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
मतलब ये यहाँ से एक चीज़ ये समझ में आ रही है कि जब आपने ऊपर से या ग्लास के साइड से इंक या कलर डाला था तो वो धीरे धीरे स्लाइड होके ना नीचे मूव करता गया, तभी तो नीचे तक गया ना, मतलब मूव हो गया, फिर कोई शेप बन गई।
हम्म। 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 जी जी। हम्म।
अगर ये डिपेंड करता है कि जो आपका कलर है वो आपने कितना थिक लिया है।
हम्म।
अगर आप बहुत पतला सा लेंगे तो वो फटाफट पानी में मिक्स हो जाएगा, अगर आप थोड़ा सा गाढ़ा लेंगे तो वो धीरे धीरे से मिक्स होगा, और जैसे आपको ये शेप दिख रही है।
हम्म। हम्म। जी, जैसे इसमें नज़र आ रहा है।
और आप अगर अपने घर में आप देखें, आपके घर में ना हनी होगी, हनी आप पानी में डालिए और देखिएगा बच्चों, ज़रूर नोटिस करिएगा कि वो कितनी जल्दी ऐसे मिक्स करती है।
हम्म।
ये आपके लिए एक एक्टिविटी है, घर पे करके देखिएगा।
जी।
हमने तो आपको कलर से बताया, और फिर थोड़ी देर बताइएगा, देख लीजिएगा कि वो कितनी देर के बाद, कितनी देर तक मूव करती है और कब वो सारी मिक्स हो जाती है, ये देख लीजिएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मिक्स भी होती है या नहीं होती है ये भी नोटिस करिएगा।
हम्म। क्योंकि हनी भी थिक होती है बहुत, तो इसलिए आपने ये एक्टिविटी दी है बच्चों को।
जी, इसीलिए हाँ हाँ बच्चों को।
जी। जी।
और उसके लिए मतलब यहाँ से एक्चुअली ये बात हमारी जो कैरेक्टरिस्टिक पार्टिकल्स ऑफ Matter का ये निकल के आता है कि जो भी पार्टिकल्स हैं Matter के, they are continuously moving.
हम्म।
आपने धुआं देखा, अगर मैं अगरबत्ती कमरे में जलाती हूँ और मैं अगर मंदिर में अगरबत्ती जलाती हूँ तो मेरे पूरे घर में उसकी खुशबू होती है।
हम्म। हम्म।
क्यों? क्योंकि जो उसके गैस के पार्टिकल्स हैं वो चारों तरफ फैल जाते हैं, मूव करते हैं तभी तो गए, क्योंकि उनके पास तो कोई पैर नहीं है या उनको कोई साइकिल नहीं है या उनके पास कोई स्केट्स नहीं है जिससे वो मूव करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसका मतलब ये है कि जो उनके पार्टिकल्स हैं वो मूव करते हैं। तो यहाँ से ये हमारा क्लियर हो गया कि कैसे वो मूव करते हैं, राइट।
बिल्कुल मैम।
अब हमारे पास जो अगली ये है एक एक्टिविटी, इसमें तीन चीज़ें आपको बच्चों दिखाई दे रही हैं। एक तो दिखाई दे रहा है आपको रबर बैंड्स, दिख रहे हैं, दूसरा है चौक, और तीसरा है लोहे की कीलें, आयरन नेल्स।
हम्म।
अब अगर मैं ये कहूँ कि इन सब को आप हथौड़े से मारिए, तो मैम अगर मैं आपको एक क्लास का, नाइन्थ क्लास का स्टूडेंट मान के ही बात कर लेती हूँ, तो आप ये बताइए कि इनमें कौन सा ऐसा पार्टिकल, मतलब ये तीनों चीज़ें जो हैं कौन सी आसानी से टूटेंगी या कौन सी नहीं टूटेंगी, या क्या आप समझ पाते हैं अगर मैंने इनको हैमर किया तो?
हम्म। जी। हम्म। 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 मैम जैसे अगर हैमर से हमने इसको मारा तो रबर बैंड पे तो कुछ असर नहीं होगा, और जो चौक है वो थोड़ा सा वो स्मॉल पार्टिकल्स में आ जाएगा, और ये जो नेल्स हैं उस पर भी कुछ असर नहीं होगा, उस पर तो बिल्कुल ही नहीं असर होगा।
ओके, हाँ, कुछ बिल्कुल नहीं होगा।
जी।
तो बच्चों जैसे मैम ने अभी बताया कि उन्होंने अपनी एजम्पशंस दी, हाइपोथेसिस बनाई कि किसी भी एक्टिविटी को करने से पहले ना हमें ज़रूर ये बात अपने पहले अपने हम क्या समझते हैं ना ये ज़रूर कर लेना चाहिए। उसके बाद हम जब एक्सपेरिमेंट करते हैं और एक्सपेरिमेंट के बाद हम रिजल्ट देखते हैं तो हम मैच कर लेते हैं कि जो हमने सोचा था क्या वो सही है, और अगर नहीं सही है तो दोबारा करके देख लेते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
और यही साइंटिफिक अप्रोच भी है और इसी तरह से हमको किसी भी कॉन्सेप्ट को पढ़ना भी है।
हम्म।
ये नहीं कि मैंने आपको बता दिया कि रबर को मारा, मैम ने भी कहा ना कि रबर के ऊपर कोई असर नहीं होगा, लेकिन मैम मैं ये ज़रूर कहूँगी कि इस एक्टिविटी को आप भी घर में जाके ज़रूर करिएगा और बच्चे तो करेंगे ही करेंगे।
हम्म। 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 जी, बिल्कुल। हम्म।
और एज यूजुअल जैसे बच्चे जानते भी हैं इस बात को कि ये क्या होगा, तो लेकिन जब हम इसकी एक एक्टिविटी को मतलब देखते हैं करके, तो मैं आपको जस्ट खाली ये तो बता ही दे रही हूँ कि चौक चूर चूर हो जाएगा, क्योंकि ये तो आपने भी कह लिया होगा, लेकिन मेरा फिर भी पर्पज़ है कि आप रबर को भी और आयरन नेल्स को भी ज़रूर हैमर करके देखिएगा, हथौड़ा मार के देखिएगा कि क्या होता है।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल। जी, जब तक बच्चे खुद करके नहीं देखेंगे तब तक जो उन्होंने एक्टिविटी करी और जो कंक्लूजन आया उसको जब टैली करेंगे तभी पता लगेगा कि क्या।
बिल्कुल, तभी पता लगेगा कि क्या है। तो लेकिन यहाँ पे बस मैं मेन बात ये बता पाऊँगी आपको कि लोहे की जो कील है ना उस पर आप हैमर करेंगे तो हैमर करने से उसको तो आपका असर कुछ नहीं होगा।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
वो इसीलिए क्योंकि जो लोहे की कीलें हैं उनके पार्टिकल्स इतने पास-पास में हैं, इतने पास-पास में हैं कि वो एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जब उनके बीच में अट्रैक्शन होता है तो ये सॉलिड पार्टिकल के बीच में अट्रैक्शन ज़्यादा होता है।
हम्म।
इसी वजह से जब मैंने आपको कहा था ना दीवार के ऊपर आप मुक्का मारिए तो क्या आपका हाथ उधर चला जाएगा?
हम्म। हम्म।
नहीं, क्योंकि उनके पार्टिकल्स बहुत क्लोजली होते हैं और उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है।
बहुत क्लोज है। हम्म। बिल्कुल।
तो आज हमने ये बात नोटिस कर ली। अब ये एक आप अपनी थिंकिंग कैप को ऑन कर लीजिए और ये कुछ प्रश्न हैं जिन्हें आप ज़रूर सॉल्व करके देखिएगा जो आज का हमने चैप्टर लिया। I hope कि you would be able to solve them.
बिल्कुल मैम, और जो भी एक्टिविटी आपने बच्चों को करने के लिए कही है वो ज़रूर करेंगे, अपने feedback भी हमसे शेयर करेंगे। और आपने बहुत ही खूबसूरत तरीके से समझाया कि Matter क्या होता है मैम, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया ma'am.
जी, thank you ma'am.
So dear students and learners, इस सेशन को वाइंड अप करने से पहले हम बता देते हैं कि NCERT की बुक्स रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है, NCERT text books for 2023-24 Are available throughout the country. These textbooks may be purchased directly from NCERT sale counters located at New Delhi, Ahmedabad, Bengaluru, Kolkata and Guwahati. These sale counters will be functional on all the weekdays included gazetted holidays, Saturdays, Sundays from 9:30 a.m. to 6 p.m. And you may also place order for the books online from our website ncertbooks.ncertgov.in, and these books will be delivered at your doorstep with no delivery fee. And if you want the soft copy of the books in PDF version, you can also download for free from NCERT Diksha e-Pathshala website and mobile app. So dear students and learners, please visit the website ncert.nic.in to know more about the authorized vendors. और, अ, हमें उम्मीद है कि आप ज़रूर विज़िट करेंगे NCERT के बुक्स के लिए। और हमारा ये सत्र यहीं समाप्त होता है और जो भी आपको वर्क दिए हैं आप ज़रूर करिए और हम तक पहुंचाइए और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।